दर्द भरी हजरत साविर की सुनो दास्तातों में सुनाई बच्पन में वालिद का साया आपक सर से जब उठ जाए बेवा हो गई मा जो आपकी गम के बाद अले से छाए फाका कसी और घर में गरीबी फिक्री मा को रही सताए खाने को घर में न रोती भूक से तड़ पे मेरा लाल लाल मेरा कमजोर हो गया मा को आया फिर ये क्याल अपने बेटे को अब लेकर भाई फरीद के घर हम जाए कमी नहीं भाई के घर में खाना पेट भर वहाँ ए खाए कमी नहीं भाई के घर में भाई के घर में खाए पी ये लाल मेरा ताली में ये पाए उम्मे दोखा खिलेगा गुल्शन दुख सारा मेरा मिट जाए साबिर पाक की वालिदा ने मन में ठानी पकी बात भाई फरीद के घर पो आई पेटे को लेकर के साथ बाबा फरीद के शाने बिलाया ते और करामत कही न जाए आप एक दर सदकात लट रहे फैजिका दरिया बहता जाए आप एक सदकाए लंगर शे लोगे हजारों खाना खाए साबिर पाक की वालिदा ने आप इसे किये अरज बताए साबिर पाक की वालिदा ने भाईया मेला जार हूँ इतनी खाने को कुछ घर में नाए भूक से तलबे बेटा मेरा रात को भूक आही सोजा यही सोच कर आई हूँ मैं पेटा मेरा यहां खुसियां पाए अपनी बेहन की बाते सुनकर बाबा फरीद भारी दुख यहां बरस गए आखों से आसू और बेहन से वो फर्मा क्यों रोती हो मेरी बेहना मुस्किल तेरी हल हो जाए अपनी गरीबी लाचारी पर क्यों इतना करती हो मलाल अल्ला है सब का निगहबान है वो सब का रखता है क्याल अल्ला है सब का निगहबान है तेरे दुख में सामेल हूं मैं बोले गंज शकर शरकार अल्ला ने मुझे दी जोने मत उस पे तेरा भी इत्यार हजरत शाविर को मेरे पास छोड़ दो किसी बात से ना घब राय हजरत शाविर को बुलवाया बाबा फरीद उनसे खरमाय आज इस लंगर तुम बाटोगे जो भी बसर इस दर पे आ सब को खाना आ आ पिखिलाना कोई न भूका यहां से जा दिया हुक्म हजरत मामूने साविर पाक फिर खुसी मना देने लग लंगर पिहाजरी खाना गरीबों को खिलवा देने लग लंगर पिहाजरी लंगर बाटते बाटते यों ही बीते बाराह साल बताएं खाया नहीं एक दाना आपने भूके रहकर दिन ये बिताएं बाराह साल एक बादे आपकी मा को आया है ये ख्याल हो गया होगा खापी करके अब तो जब आये मेरा लाल बेटे से मिलने की हश्रत मा के दिल में गई समा यही सोच कर चली बालिदा भाई फरीदिक घर पे यार बेटे की देखी जब हाल अप मा को भारी हुआ मलाल सूख गया तू काट जैसा बात क्या हो गई मेरे लाल सूख गया तू काट जैसा बदन हुआ कम जोर ये तेरा देखिक तुझ को हूँ है रान बोले साबिर बारह साल से खाया नहीं कुछ अम्मी जान माने सुनी बेटे की बात तो भाई फरीदिस वो फर्माए भाई आपकी इस चोंखट पे लोगे हजारों खाना खाय फिर क्यों मेरे इस बेटे को भूका रखाय आप बताय बारा साल फाकों में गुजारे सूरत पहचानी ना जाय अगर जानती आप के दर पर भूका रहेगा मेरा लाल आप एक दर कभी नहीं छोड़ती अपना बच्चा बारा साल आप के दर कभी नहीं छोड़ती भाईया भाजरत वाबा ने फिर पोरन साविर पात पुलिया पुलाए लंगार खाना तुमको सोपा फिर भूके क्यों रहे बताए मा मुझान से बोले शाबिर पात हकीकत तुम्हे सुनाए आप ने हमको हुक्म दिया था लंगार रोजी ही आप लटाँ जो गरीब इस दर पर आए उसको खाना आप खिलाए पुझ को बोला नहीं आप ने फिर हम खाना कैसे खाए मिली इजाजत नहीं आप की भूके राए हम मा मुझान साविर पाकी की बाते सुन कर बाबा फरीद हुए है रान साविर पाकी की बाते सुन करे बेटा भजरत बाबा बोले बात आई साविर हो तुम मेरे लाल बचपन में ही किया है तुमने एसा सबर का बड़ा कमाल एक नजर फिर आपन डाली साविर उपर तुम्हें बताई साविर पाकी कुपली बनाया अल्ला से उन्हें दिया मिलाई जामे निगाहों से जुपलाया मकदुम साविर बली का एक मका रहने को दिया फिर मा भी सात में रही बताई मिली खिला पत्मा मुझान से हजरत साविर खुसी मनाई खुदा की राह में ऐसे खोए भुजरे से ना बाहर आए खुदा की राह में से खोए बोली मा हजरत साविर से मेरी हसरत नहीं मिटाए मेरी बात मान लो बेटा साधी अपनी लेओ रचाए दिल मेरा ना तोड़ो बेटा नहीं बात मेरी ठुक राए मुद्दत से है मेरी आरजू घर में दुलहन लेकर यहाँ तुझे बनाऊंगी में दुलहा सेहरा सर परदं सजाए मा को मचलते देखाया आपने साविर पाकी रही फरमाई कर लो हसरत पूरी अम्मी हम तुम से कुछ केह ना पाए सुन के बात साविर की बाल दा खुशी से फूली नहीं समाई सुन के बात साविर की बाल दा बाबा फरीज के घर पर आपे साविर पाकी की माँ फरमाई में बेबाला चार हूँ भैया आपका दर कहा छोड़िक जाँ हुए जवा फर जंद हमारे भैया सुन लो मेरी बात कर दो निकाह अपनी बेटी का मेरे साविर के तुम साथ मानूगी एहसान तुमारा पेटी को रखूं खुसाल करूं अरज में तुमसे भैया पूरा मेरा करो सवाल बोले हजरत बाबा फरीद जी सुनो बात मेरी हमसीर रास नहीं आएगी तुमको जो सोची तुमने तद्वीर रास नहीं आएगी तुमको जजवे की हालत में साविर साधी इसकी ना कर पाई समझाते साविर की मा को बाबा फरीद तुम्हें बत लहाँ भैया मुझ को बेबा जानके बात मेरी तुम रहे हो टाल सोची रहे हो मेरे घर में पेटी रहेगी ना खुसहाल अपनी बेहन के ताने सुनरे बाबा फरीद रहे फर्माए अच्छा तो ये बात बहना हमारी लोव अजमाए करून को है साविर के संग में अपनी बेटी का बतलाए बाबा फरीदी की बेटी खनी जा बनी दुलहन सब खुसी मनाए बाबा फरीदी की बेटी खनी जा कुई कुछी साविर की वालदा दुलहन को फिर घर में लाए आप की किदमत में जब दुलहन पहली रात हुजरे में आया आप ये वादत में खोई थे कुछ भी खबर नहीं बतलाए आप की किदमत में फिर आकर तुलहन ने जब किया सलाम बड़ी अदव से पढ़ी बुआंगे इस तरह आप से किया कलाम क्यों हुजूर नाराज हो हमसे हजरत मेरा क्या है कुशूर एक नजर हमको ना देखा भूल हुई हमसे क्या हुजूर बोले साबिर कोण मोतरमा उठी नजर एक नूर एक तरह लगी आग दुलहन जल जाए धनक रहे अंगार चमी से हस्म हुई दुलहन बतला एसी थी जजवे की हालत साबिर पाक की तुम्हें बता हुई मोत बेटे की बहू की मा साबिर की सहना पार बेटे के जजवे की बजह से साबिर की मा हुई बिमार इंतिकाल फिर हो गया उनका हुए अतीम साबिर सरकार बड़े जलाली साबिर पिया आंगे कोई नाया पाए होने लग सब कोही है रत एक बार बावा भरीद का लड़का लंगर खाने आई साबिर पाक की बिना इजाजत लंगर सवेदिया बटवाई खोड़ी देर के बाद वहां पर हजरत साबिर गए है आए ठाना तो यहां बचा नहीं है लंगिरी उनसे रह फरमाए हजरत बाबा के बेटे ने लंगर बाट दिया सरकार खोड़ा सा खाना भी नहीं है किया लंगिरी ने इंकार जजवे की हालत में बोले साबिर पाक तुहें बत लाए जिन्दा के से रहा बमूजी यतना का बेटा मर जहाए जिन्दा के से रहा बमूजी बाबा का फिर दूसरा बेटा हुजरे में जहांके बत लाए साबिर के जजवे की ताकत पेटा उनका से ना पाई पटक पटक के खून बमूजी इंतिकाल उसका हो जाए जजवे के सिकार हो गए तीन म मेरे भाई बताई बाबा फरीद का सब्रे देखो किया नहीं गम काई जहार शाबिर बोली अपड़े चलोली जाने बात सारा संसार बाबा फरीद ने साबिर पाक को किया इल्म से माला माल दिया खिलापत नाम आपको मिला मर्तबा इन्हे कमाल दिया खिलापत नाम आपको बाबा फरीद से मिली अजाज़त साबिर कालियर में फिर आए सुक्रि खुदा का किया आपने किया धीन का कामे बताए कलियर में गुल जारी मुहीदा उसके घर में किया कयाम गुल जारी और उसके पिसर को दिया मार खटकाए जहाम हजरत साबिर के कलियर में खुसी खुसी सब हुए गुलाम चाने बिलायत मिली आपका पाए भेज सब खासो आम आई बहर कलियर शरीफ में रह्मत के यहां बादा लिछाए शाबिर पिया की करामात का चला सिलसला तो में बताए शाबिर पिया की करामात का अहां एक दिन आया रही से कलियर शाबिर पाक कुराया जमाए अगर आप है सही बिलादत आप करामत हमें दिखाए दिन महां से कोई पकरी उसका हमको पता बताए अगर आपने बता दिया तो अपना इमाम हम तुम्हें बनाए शाबिर पिया समझ गए है एरा ही से लेता इंतहान खुदा से की फिर दूआय आपने और किया फिर ए एलान जिस जिसने पकरी खाई है खोरन हाजिर वो हो जाए बस इतना ही कहाय आपने सता इस वहाँ लोग है आए बस इतना ही कहाय आपने सर को जुपा कर खड़ सामने धर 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 के कापे जाए बकरी के बारे में पूछा चुबा से कुछ भी कहना पाई तुम लोगों ने खाई बकरी करने लगे ब सब इंकार साबिर पाग को गुस्सा आया उनको लगाई फिर खटकार भोले रही से कल अरशे फिर बकरी को आबाज लगाए बकरी का था नाम हरी फा नाम लिया उसका बतलाए उन लोगों के पेट से बकरी मैंने करती वोई चिलाए बकरी ने फिर सारा माज रहा साबिर पाग को दिया बताए बकरी ने फिर सारा माज रहा साबिर पाग एक बचपन की अब सुनो करामत तुम्हें सुनाए साबिर पिया की माने देखा सुबह के बक्ते हाल बताए एक साप के दो तुकले थे पढ़े जमी पर दिये दिखाए साबिर पाग वहीं पर बैठे और बुमा से रही फरमाए आज सकोई साप हमारे खान दान को काट न पाए मैंने साप के बाद शाह को मार दिया है तुम्हें बताए सब सापों से लिया है बादा अब ना किसी को कोई सताए जहरी ले इस नांग को मारा करामात साबिर दिखलाए जहरी ले इस नांग को मारा एक बार हजरत शाबिर के घर में भाता हुआ पताए हजरत को जब भूक लगी तो अपनी मा से वो फरमाए अम्मी हम तो खाना दे दो भूक से हम तो तड़ पे जाए शाबिर की जो देखिया लप मा की आँखे नम हो जाए मन ही मन में सोच रही थी कैसे बेटे को समझाए घर में कुछ सामान नहीं है कहां से खाना इन्हें खिलाए बेटे को फिर दी है तसली खाना पका के हम तोला जेगची में पानी भर कर साविर पाकनी धकनी हटाई हुआ करिशिमा तुमें बताई तेखा फुस बूदारे चाबल तेगची में पके दिखाए बने जाए के दारे चाबल अम्मी जो तुमने है पकाए बेटे की सुन कर के बाते मा को फिर है रत हो जाए हंडी में मैंने पानी रखा चाबल उसमें कहां से आ देखा जल बाली दान जाग कर करामात साविर दिखलाए किया है फिर तक शी में तबर रुख शुक्र खुदा का भूप फर्माए चला करामातों कशिल सिला आज तलक भी रुक ना पाई चला करामातों कशिल सिला कलियर काई अभी सुनो बाकिया साविर पाक का तुमें सुनाए वहाँ पे था एक सहर कता जी जिसको तक अब बुर था बतलाए साविर पाक से वो जलता था सब लोगों को भुभर काई हजरत मक्दुम शाविर पिया को मसजिद में नमाज को आए अपने मुरीदों के साथ में हजरत जब तसरी फेलाए पहली सफे में जाकर बैठे काजी फिर उनसे फर्माए जाओ यहां से पीछे बैठो बैठेंगे हम यहां बताए जाओ यहां से पीछे बैठो अपने मुरीदों को लेकर फिर मसजिद से फिर बाहर आए सजदे में जब जुके नमाजी साबिर मसजिद से फर्माए मसजिद तू भी अब जुक जा इतना कहां मसजिद जुक जाए फर्माने साबिर का सुन के मसजिद जब नीचे गिर जाए सारी वहां मकलू के दब गई कलियर वाले सब घबराई छोटे बड़े सारे ही रोए हाए हाए सब ही चिलनाई शाबिर पाक कि थी जमुरीदा कुल जारी वह दोड़ी आए धर-धर काप रही बेचारी साबिर पाक से वह खर्मा आए धर-धर काप रही बेचारी आया नवाज को मेरा बेटा क्या वो भी मर गया पताई हजरत शाबिर बोले उससे क्यों इतनी दूरई घवराई सही सलामत तेरा बेटा जा मलवे से ले तु निकाल बच्चे को जब जिन्दा पाया कले लगाया अपना लाहाल बोले साबिर सुनो मुरीदा अबना पल की तेरे लगाओ पराकोस कलियर सदूर तुम अपने बच्चे को ले जाओ आएगी अब बला सहर पे होगा फनाए शहर बताए बच्चे को ले कर गुल जारी पाराह को से दूर पर जाए बच्चे को ले कर गुल जारी आया जलाले साबिर तिया को सारे सहर को दिया जलाए जहां जहां भी नजने डाली आग वही पर लगती जाए ऐसा जलालून की आँखों में हर एक चीज सोला बन जाए भदक रही कलियर की जमिये एसी तवाही दी है मचाए बारा पोस तक कुछ भी बचाना सनाटा कलियर में जाए गुलर पेढ़ी की साक्य पकड़ के बारा साल खड़ रहे बताए हर एक चीज भना हो गई ऐसा जलाल बाबा दिकलाए है मसहूरे उनकी करमत सारे जहां में तुम्हें बताए है मसहूरे उनकी करमत ख़वर लगी जब बाबा फरीद को अपने मुरीदों से फर्माए बारा साल से खड़े है साविर पूलर के नीचे बतलाए जो मेरे साविर को बिठा दे कोही नामे हमसे पाए हजरत समसुदीन तुर्क ने पादा उनसे दिया बताए मैं हजरत शाविर को बिठा हूँ आप इजाजत दो फर्माए बाबा फरीद न दी है इजाजत समसुदीन कलियर में आए किया सलाम हजरत शाविर को और इक कलाम बूने सुनाए हो गए फिर खामों से तुर्क तो साविर उनसे रही फर्माए हो गए फिर खामों से तुर्क तो बारा साल से खड़ेत शाविर समसुदीन न दिया बिठाए बैठ गए जब हजरत शाविर अरजी समसुदीन लगाए मुझे गुलामे बना लो आपका गरा में आपका जो हो जाए कामियाद हो जाए जिन्दगी खिदमत आपकी जो मिल जहाए सुन करके फर्याद आपकी साविर पिया फिर फर्माए रहो हमारे साथ मगर तुम पात सुनो ये तुम्हे बताए मेरे सामने कभी न याना इसी बात का रखना धान बेयात किया है आपने उनको पिया खिलाफत का फर्माँन बेयात किया है आपने उनको किया खली पा समसुदीन को कलियर में फिर हुआ कमाल पुझी आग फिर सहर किशारी हजरत का कम हुआ जलाल समसुदीन को फास में रखा इल्म तरीकत दिया सिखाय अपने पीर से इल्म जुपाया हजरत समसुदीन कहाँ हो गई जब ताली में पूरी साविर उनको हुक्म सुनाए सहिंसा है खिल दी के यहाँ पर समसुदीन को समझाते है हजरत साविर तुम्हें पताए होगी करामत जाहिर तुमसे तब विसाल मेरा हो जाए जब दुनिया से पूछ करे हम दिल में रखना नहीं मलाल फोरन कलियर में तुम्हे आना मेरी बात का रखो क्या आलमयात से ना हाथ लगो ना उद्रत का है यही नजाम मेरे का पन दपन का सुन लो कैब से ही होगा इंत जहां में अपने पीर की बाते सुन कर समसुतीन बड़े दुख्याए हुए रवाय आँखों से आसु साबिर पाकुन है समझाए हुए रवाय आँखों से आसु तो पान सब के देरों के चिराग पिर उस तूफा से गुल हो जाए उस बुजुर्ग के देरे में ही जले चिरागे तुम्हें बताए बसे बात समझ लेना तुम कोही आलावाली कहाए फोरा नहीं उनके कदमों में अपनी अरजी आप लगाए फोरा नहीं उनके कदमों में कुछ दिन वादी वारिस आई आया जोर कफिर तूपान सब के खे में उड़े हवा में अल्ला की ये देखो सान हजरत समसूतीन कडेरा था चराग रोसन बताए राजा किल जी दोड़ा दोड़ा हजरत के देरे पर आये हजरत तुरक यहां पर बैठे जूम जूमते बढ़े कुरान कदमों में गिर गया है राजा और अदद से किया सलाम करो दुआये हजरत आला किला फते कर ले ये गुलाम हम हुजूर है आप के नोकर हजरत तुरक रहे फरमाए हम हुजूर है आप के नोकर हजरत तुरक कहे ना जासे इस्तिवा मेरा कर मंजूर करूं दुआ मैं तेरे वास्ते तीन कोस में जाऊं दूर करना तभी अ मेरे किले पे हमला फोरन तुम्हें बताए रब के करम इस फते मिलेगी दुआ मेरी ना खाली जाए की है दुआ हजरत समसूनें इला फते फोरन हो जाए अल्ला नामे की गूंजे सदाएं खिल जी राजा जश्न मना इधर करा मत हुई आपशे याद पीर की उनको आए रबा हुए आखों से आसू थर थर का पे जिगर बताए रबा हुए आखों से आसू भजरत को इह सास हो गया साधिर पाक कहुआ विसाल कलियर को भोरन ही चल दिये आखे नम और दिल में मलाहाल अपने पीर की पाक महबत करने लगी उन्हें बेकरार साधिर पाक की आदे करके रोते रए बारं बार कलियर में पहुँचे तो देखा मैयत पीर की उन्हें दिखाए साधिर पाक का रखा जनाजा अल्ला नूर रहा बरसाए पहले हजरत बहुत ही रोई फिर लिया है सपर सिकाम का फन दफन का गेब सही था देखो सारा इंतजाम का फन दफन का गेब सही था हजरत साविर की मैयत पर अल्ला ओलियां बहुत से आए सोचे जनाजे की नमाज को कैसे और ये कौन पढ़ाए हजरत समसु दीन नला के एक मुसला दिया बिछाए हुआ जनाजे की नमाज का हो गया बक्ति तुम्हें बतां तभी अवाजे आई ठहरो हम ही पढ़ाएंगे नमाज बापरदा घोड़े पर आए कोई नहीं ये जाना राज हो गयी जब नमाजे पूरी घोड़े पर जब बैठिक जाँ जैसे ही घोड़े पर चड़े बो हाजरत तुरके दोड़े आए जैसे ही घोड़े पर चड़े बो हाजरत तुरके नथा मिल जाकर देखो उस घोड़े की लगाम बोले महरबाय आप कौन हैं हमें बताओ अपना नाम किसने नमाज साविर की पढ़ाई लोगों को हम क्या बत लाएं रुख से परदा हटा दिया फिर चेहरा मुबारक दिया दिखा देखे के अपने पीर के चेहरा हजरा तुरके नहोंस गबाय साविर पाक नजर जो आए क्या है माजरा समझ न पाई साविर ने फिर कहा है उन्षे क्या है बका फना बत लाएं वो मयद तो फना है मेरी मैं जो खड़ा बका बताएं वो मयद तो फना है मेरी इतने कहारों पोश हो गई साविर पिया ये तुमें बताएं हजरत तुर्क बहोस हो गए खोड़ी देर में होस में आएं कुदरत ने की मदद आप की किया जना जात अपने बताएं कलियर में हजरत साविर का है मजार रोसन बत लाएं चमक रहा है नूरिक खड़ा का दुनिया यहां दीदार को आएं कूलर का यहां पेले मुबारक साविर पाक की है यह सहान होता यहां परफुर से मुबारक जयरी में दीदार को आएं होती मुरादें पूरी सब की जोलिया सब की ही भर जाएं होती मुरादें पूरी सब की कलियर के साविर महराजा बलियों में आला के लाएं हजरत मक्दुम साविर बाबा रहमत्या पे रहे बरसा जो भी इनके दर पर आएं है जी आब वो ही हो जा रुडकी से कलियर शरीप का है ये रस्ता थोड़ी दूर जो दीदार की करेगा हसरत अर जी हो जाती मंजूर पांजों के घर फूल लाते गहा कले गरीबों कोई लगा से तानी जिन और हो आएं यहां पे आकर सब हट जाएं मिले यहां सब को कुछ आली ना मायूस कोई भी आएं मिले यहां सब को कुछ आली कलियार के मकदों में सहन सा सब आपका बड़ा स्वाई कहती है यह सारी दुनिया हजरत साबिर तुम्हे सलाम साने बिलायत पाने वाले साने करामत सब को भाएं सबर में सोहरत पाने वाले हजरत साबिर तुम्हे सलाम रब से महबत करने वाले थीनी पर चमरा लहराय हम पे इनायत करने वाले हजरत साबिर तुम्हे सलाम बारह बरस तक भूखे रहना साने बिलायत कही न जा इतनी मुसीबत दिल पे सहना आज रत साबिर तुम्हें सलाम इतनी मुसीबत दिल पैसे ना प्यारे नभी के तुम हो प्यारे मौलारी राजी हो जाए हाथ मभी के आँखों कतारे हज रत साबिर तुम्हें सलाम पाक पतन से आने वाले कलियर को दिया मेहकाई साने करम दिखाने वाले हज रत साबिर तुम्हें सलाम कैसी करामत तुमने दिखाई खुदी जनाजा नमाज पढाएं कहती है ये सारी खुदाई हजरत साबिर तुम्हे सलाम कल यार को पहले तो चलाया पाथ उस फिर दिया बना फिर उसको गुल जार बनाया हजरत साबिर तुम्हे सलाम फिर उसको गुल जार बनाया सब पीनायत करने वाले सब को गले से आप लगाएं तूरे मुसीबत करने वाले हजरत साबिर तुम्हे सलाम वलियों में तुम भीला शानी आला मर्तवा कहा न जाए गंजे शकर के दिल पर जानी हजरत साबिर तुम्हे सलाम खुरानी राहों के राही नभीक प्यारे आप कहा तुमसे राजी हुआ इलाही हजरत शाबिर तुम्हें सलाम हुक्म खुदा से डरने वाले लावे खुदा से आप लगा सब की जोली भरने वाले हजरत शाबिर तुम्हें सलाम सब की जोली भरने वाले हजरत साविर पाक थे एक दिन जिकर खुझा में सर कुझ उपाई एक बरात उधर से गुझरी सोर सरावा धूम मचाई सोर सरावे हंगा मेंने जब के उनका ध्यान बटा ध्यान बटा जब साविर जी का आप बहुत गुसे में आए दिल में सोचा कैसे इसे ठंगा में सचुटकारा पाए कैसे उनको मना करे वो कैसे उनको दूर भगाए पासे रखा था एक पयाला उस पर ही ये असर दिखा जैसे ही प्याले को पलता गुम हो गई बारात बहाई जैसे ही प्याले को पलता उस बारात के गुम होती ही हर सूफिर सन्नाटा चाय तोबा अस्तरा फार किया फिर मौला से बोध्यानी लगा लोग वहां के अता पता वारात का जब कुछ भी न पा थाने में भी रिपट लिखाई लोगों से भी वो धुडवाई हो के परिशा हर जान बिशे खुद मत साविर पाके में आ दुलहे के माँ बाप ये बोले लुट गए हम तो हाई हाई दुलहन वाले भी सब रोए सिसक सिसक के असके बहाँ देखे के उन सब की ये हालते जितने आए थे उन सब को हजरत बालाए बतलाए आकर मेरे पास बराती नाचे गाए धू में मचहा यसी लिए घुसे में आकर मैंने उनको दिया चुपाए केते ही उल्टा प्याला कर दिया सीधा हाथ बढ़ा सबने देखा बैसे ही वारात जमी थी रंग जमाइकाने फट जाते थे सब के कितना उन्होंने सोर बचा जाके दूला दूलहन वाले ताउडिक वाजे बंद करा सबने आकर माँ पी माँगी केसी लगी तुम्हेरे भाई से पीकी केसी लगी तुम्हेरे भाई संजो ने आलहा सुनाई सुनो मो मेनो ज्यान लगाई सुनो मो मेनो ज्यान लगाई हाँ केसी लगाई